हेलो स्वाइब नेर उसमा प्लोग का स्वागत है और आज यहाँ पे ऑनर नहीं इंडिया के अंदर अपने 2019 का पहला बजेट स्मार्टफोन जो वो लाँच कर दिया है और वो है यहाँ पे ऑनर का 10 लाइट जी हाँ यह अनर 9 लाइट का सक्सेसर है और ऑनर 9 लाइट अपने पर बहुत ही ज़्यादा चला था और काफी मशूर था और 10 लाइट यहाँ पर आ चुका है इंडिया के अंदर फाइनली और यह कुछ टाइम पहले अभी रिसेंटली चायना के अंदर भी जो वो लाँच हो था अब यहाँ पर मैं आप लोग को आज इसका अंबॉक्सिंग और फर्स्ट इंप्रेशन देने वाला हूँ और प्राइस मुझे फिलाल के लिए अभी यहाँ पर नहीं पता है क्योंकि जो एक्चुल लाँच है इंडिया के अंदर वो जन्वरी 15 को होने वाली यानि कि 15 जन्वरी को उसे दिन आपको एक्चुल प्राइस जो पता चल जा अगर यह इस वीडियो में आप लोग की इसकी अंबॉक्सिंग और फर्स्ट इंप्रेशन यहाँ पर देने वाला हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में यह बैल आइकन भी दबा दीजिए ताकि बॉक्स आपको कुछ इस तरगी का मिलेगा और देखेंगे सामने लिका है और उपर चोटा सा एयाइ लिका है मतलब एयाइ का आपको भरपूर सपोर्ट इसमें वो मिलेगा वैसे रियर में तो आपको AI तो मिलते है यह आपको यहाँ पर मिल जाएगा और यह पीछे कुस प प्राइस की गई और प्राइस याप हाई डे जैसे कि मैं आप से कहा था पंदरा तारी कोई पता चलेगा तो मैं आपको अबडेट कर दूगा एनिवेस यहाँ आगर मैं स्पेक्स के बाद कूर तो आपको 6.21 इंच की फूल इस्टी प्लस की एक वाटर रॉप या फिर आप काफी पॉफल प्रोसेसर है और यह उनका लेटिस्ट बजिट प्रोसेसर है यह 12NM वाला है और यह अभी आपको रिसेंट्ली ओनर की 8x में भी देखने को मिला था लेकिन अच्छी बात है कि साथ में आपको जीप्यू टर्बो वर्जिन 2.0 के साथ में मिलता है यहाँ यह हाला कि हुआवे का जो वाई 9 था वह भी लाउंच नहीं हुआ है तो वह पहला फोन बन जाता लेकिन यह वाला पहला फोने और साथ में जो जीप्यू टर्बो वर्जिन 1 था यह उससे आपको 14% फ्रेम डेट्स में हेल्प करेगा और 88% जो जिटर होती है गेम केलते हैं उस इसके रीर कैमरे के इंदर मिलते हैं जो में आपको इस वीडियो में बताऊगा 24 मेगा पिसल के आपको यहाँ पर सेल्फी मिलती है और यह भी आपको AI के साथ में मिलती है यह वही सेम कैमरा है जो आपको Realme के U1 में देखने को मिलाता सोनी IMX 576 सेंसर के साथ में आपको मिलत है आपको यहाँ पर 3400 इमिच की बैटरी मिलती है आपको 12NM वाला प्रसेसर मिलता है तो मुझी नहीं लगता है कि आपको बैटरी में कोई इशू आएगा एनिवेस यहाँ पर यह कुछ इसकी पड़ावट से यहाँ बॉक्स को ओपन कर लेते इस तरीके से और यहाँ पर स सबसे पिल आप चोटना सब box मिलता है और उसमें काफी सारी चीज़ आपको मिलती है और सबसे पहली चीज़ अगर आप देखेंगा तो यह आपको इसका back case मिलता है क्योंकि इसका बैक काफी glossy है तो आप इसका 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 इसके बाद आपको यहाँ पर SIM ejector pin लगी रही ती जो मेरे पास अभी फिलार के लिए यहाँ पे नहीं है, कुछ यह documentation आपको यहाँ पर जो देखने को मिलती है, उसके बाद आपको यहाँ पर एक charger मिलता है, यह जो उसका output है, वो 2.5V 2A के उपर मिलता है, जो यह fast charger नहीं है, और उसके बाद आपको यहाँ पर एक micro USB cable जो पैर करते तो यह काफी durable होता है, क्योंकि glass गिरते ही बहुत ही जल्दी तूट जाता है, यह इतना जल्दी नहीं तूटेगा, और साथ में आपको 3D layer, जो वो design के साथ में मिलता है, और यह तो आपको hold करने में grip जो है, वो काफी अच्छी मिलती है, तो मेरे साब से जो phone के design जाए ने वो back है, वो बहुत ही decent और premium लग रहा है, तो इस price में आपको एक बहुत ही कमाल की design जो देखने को मिल रहे है, साथ में अगर में इसके कुछ physical or की बात करूँ, तो नीचे आपको यहाँ पर एक micro use port मिल रहा है, साथ में 3.5 mm audio check, एक mic hole और speaker output जो देखने को मिलता है फोन के राइट साथ में आपको यहाँ पर power button, volume up and down की की मिलती है, फोन के left side में आपको यहाँ पर कुछ नहीं मिलता है, ऊपर की तरफ यहाँ पर आप लोग को secondary mic hole मिलता है, और एक SIM tray मिलता है, लेकिन यहाँ पर आप लोग को एक hybrid slot मिलता है, जी हाँ, आप एक SIM card और एक micro stick card ही लगा सकते है, आप दो SIM card और एक micro stick card additionally नहीं लगा सकते है, पीछे देखेंगे यहाँ पर dual camera की placement आपको कुछ इस तरीकी की मिलती है, vertically LED flash है, नीचे लिका है AI camera, fingerprint scanner और एकदम नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको honor की branding भी मिल जाती है, लेकिन एक चीज़ आपर notification light है, वो नीचे की दरफ मिलती है, आप देखेंगे यह वाली जो light है, यह LED notification light है, तो यहाँ पर आपको इसमें latest Android Pie मिलता है, जी हाँ, आपको Android Pie के साथ में मिलता है, EMUI वर्जिन आप देखेंगे 9.0.1 के उपर बेश्ट है, अच्छी बात है, और settings menu में उन्होंने तरहाँ सा customization किया है, थोड़ा बहुत उन्होंने छोटा कर दिया है, specially यहाँ पर यह जो phone है, उन्होंने one hand operation के लिए बनाया, मतलब एक हाथ से ही आप बहुत सारी चीजिस में कर सकते है, डिस्पे में आपको eye comfort वगरा भी मिल जाता है, और बहुत सारी चीज़े मिलती है, फुल स्क् अगर मैं बात करूँ तो आप देखेंगे, यहाँ पर यहाँ सेट किया हूँ, टच करते ही, यहाँ पर यह उपन है, आप देखेंगे, मैंने टच किया, फिर एक बार दिखा दू, टच किया, तो बहुत ही फास्ट आपको fingerprint scanner मिलता है, face unlock मिलता है, वो भी आपको यहाँ पर तो वो सारे चीसे Android 9 Pie की features आपको यहाँ पर यहाँ पर देखने को मिल जाते है, और यहाँ पर अगर मैं इसके कुछ UI की बात करता है, user interface अगर आप देखेंगे तो आपको कुछ इस तरीकी की मिलता है, और यह थोड़ा बहुत उन्हें ने changes की ही, थोड़ा इसकी UI के अंदर और multitasking menu भी आप देखेंगे आपको इस तरीकी की जो वो देखने को मिलती है, मैं एक बहुत सारे वीडियो से इस phone पर बनाऊंगा आगे चलके, बहुत सारी चीज़ हम करेंगे, कुछ tips और टिक्स की बाद भी मैं बताऊंगा आगे चलके, anyways यहाँ पर, मैं performance की बात करतू त यहाँ पर आप लोगो, मैंने इस पर PUBG का game install किया था, तो Kirin 710 है, GPU Turbo Version 2 है, तो मुझे gameplay बहुत ही smooth लगा था, मैं HD और High Graphics में खेल रहा था, तो gameplay यहाँ बहुत ही कमाल का आपको देखने को मिलेगा, considering the processor है, और प्लस आपको GPU Turbo 2 मिलता है, तो gameplay में मुझे नहीं लगता कि ज्यादा issue आईगी, उसके बात यहाँ पर फाइनली अगर हमें कुछ आप लोगो camera की बात करता हूँ, तो आप लोगो 13 plus 2 Megapixel का dual rear facing camera मिलता है, यह AI camera है, 22 scene detection mode के साथ में आपको मिल जाता है, तो यहाँ पर आप लोगो बहुत सारे features मिलता है, इसकी camera के अंदर, मैं samples दिखा और यह उसकी information आपको यहाँ पर देदेंगा, फिर आप उसको जाके बाइ कर सकते हैं, आप देखेंगे यहाँ पर इस तरीके का है, तो यह कुछ इस तरीके का आपको help करता है, नीचे QR code है, और बहुत सारी चीज़े इसके अंदर भी additional options मिल जाते है, आप उनका जो आप देखेंगे इस तरीके से, मैं AI को disable कर देता हूँ, तो जैसी की AI में इसनो optimize किया था, वो इसको off कर देगा, तो यह आपके उपर है, आपको AI में picture क्लिक करना है, नहीं करना है, आप वो भी यहाँ पर आके जो कर सकते है, तो यहाँ पर मैं आपको rear की कुछ samples दिखा रह आपको sony IMX 576 वाला sensor, वही same है, जो realme U1 में मिलता है, और selfie भी बहुत ही कमाल किया, लेकिन इसकी खासी थी है, कि इसमें आपको AI का support मिलता है, प्लस आपको, यहाँ पर एक feature मुझे बहुत ही कमाल का लगा है, कि इसके आपको screen flash मिलता है, जो पूरी screen को उन्हें बहुत ही well इसके बहुत ही कमाल की लगी है, कि अगर आप Instagram, Facebook, Twitter, कहीं पे भी surf कर रहे है, और को picture आपको दिख रहे है, और वो particular product आपको पसंद आता है, तो आपको screen पे सिर्फ डबल टैप, मतब दो अंगली से, सिर्फ press and hold करना इस तरीके से, आप देखेंगे, वो automatically उस particular product के बारे में आपको screen के पर जान करी देदेंगा, और आपको पसंद आता है, तो आप वहाँ पे जाके purchase कर सकते, आप देखेंगे, इस तरीकी की चीज़ें आपको दिखा रहा है, यह बहुत ही cool है, जो मैं tips and tricks में cover करूँगा, anyways, यहाँ पर यह फोन आपको कुछ इस तरीकी का मिलता है, अन्बॉक्सिंग रिव्यूस के, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया, तो कर लीजिए, मिलते हैं आप से ग्लिवड़ों में एक नेवड़ों के साथ, टेल इन वे ग्रेट डेए, and always keep smiling.